Hello everyone, welcome back to the video. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले JEE Main JEE Advance exam dates के बारे में। जेईई के चेयरमैन ने जानकारी दी है कि जेईई मेन और जेईई एडवांस कौन से तारीख में हो सकता है, IITs NITs के नए सेशन कब स्टार्ट होंगे और Counselling कैसे होगा, इसके बारे में भी उन्होंने जानकारी दी है। तो मैं आगे इस वीडियो में आपको सारी जानकारी बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। JEE Main JEE Advanced 2020 की तारीख को लेकर आधिकारिक जानकारी आ गई है। साथ ही ये भी बताया गया है कि इस बार आईआईटी व एनआईटी के सेशन सत्र का प्लान क्या होगा। लॉकडाउन के बीच जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन को लेकर जरूरी जानकारी सामने आई है। यह जानकारी खुद जेईई एडवांस के ऑर्गेनाइजर चेयरमैन ने दी है। खबर jee main 2020 और jee advanced 2020 की तारीखों को लेकर है। जेईई एडवांस के ऑर्गेनाइजर चेयरमैन सिद्धार्थ पांडे ने बताया है कि इन दिनों परीक्षा का आयोजन किन तारीखों में किया जा सकता है। इसके अलावा IITs और NITs में इस बार नया सेशन सत्र शुरुआत करने का क्या प्लान है, इसके भी इसकी भी जानकारी सामने आई है। jee advanced 2020 के ऑर्गेनाइजर चेयरमैन सिद्धार्थ पांडे ने एजुकेशन टाइम्स से बातचीत में कहा है कि जेईई एडवांस के आयोजन के लिए jee main के बाद करीब दो से तीन सप्ताह का समय जरूरी होता है, इसलिए हम jee main की तारीखों के आधार पर ही जेईई एडवांस की तारीख निर्धारित कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि 20 से 22 जून के बीच jee main 2020 का आयोजन कराए जाने की कोशिश चल रही है। इसके बाद 12 जुलाई को जेईई एडवांस का भी आयोजन किया जा सकता है। हालांकि अब तक ये संभावित तारीखें हैं, हालात के मद्देनज़र इनमें बदलाव संभव है। IITs NITs में नया सेशन कब से, तो उसके बारे में भी उन्होंने जानकारी दी है। सिद्धार्थ पांडे ने आईआईटी व एनआईटी में नए सेशन की भी जानकारी दी है। इस उनके अनुसार इस बार सभी आईआईटी व एनआईटी में नया एकेडमिक सेशन सितंबर में शुरुआत हो सकता है। तो उन्होंने ये बताया है कि 20 से लेकर 22 जून के बीच में आपका जेईई मेंस का एग्ज़ाम हो सकता है, 12 जुलाई को आपका जेईई एडवांस का एग्ज़ाम हो सकता है। ये संभावित तारीख है, अप्रॉक्स डेट है, कोई फिक्स नहीं है। संभव अगर सभी चीज़ ठीक रहती है तो ये संभव होने के चांसेस हैं। इसके अलावा एनआईटी वारंगल के एनवी रमन राव ने बातचीत में कहा है कि इन संस्थान में विदेशी स्टूडेंट भी दाखिला लेते हैं। ऐसे स्टूडेंट्स को संस्थान ज्वाइन करने से एक महीने पहले भारत आने के लिए कहा गया है ताकि पहले वो क्वारंटाइन में रखे जाएं। हालात सामान्य होने के बाद भी क्लास में सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखा जाएगा। साथ में उन्होंने ये भी बताया कि कैसे होगी Counselling. एनवी रमन्ना राव ने बताया है कि इस बार central seat allocation board counselling प्रक्रिया में भी कुछ बदलाव करने की तैयारी कर रहा है। ऐसे Counselling राउंड हटाया जा सकता है जिनमें स्टूडेंट को सेंटर पर खुद डॉक्यूमेंट के साथ जाना पड़ता था। इसका विकल्प खोजा जा रहा है। डॉक्यूमेंट्स का ऑनलाइन वेरिफिकेशन कराया जा सकता है। तो उन्होंने ये सुझाव दिया है कि जो आपका वहाँ पे पहुँचना था सेंटर पे, वो उसको कैंसिल करके आप ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जा सकता है। इसके अलावा देर से सत्र शुरू होने की भरपाई शनिवार को एक्स्ट्रा क्लासेस और ऑनलाइन क्लासेस से भी किया जाएगा। तो उन्होंने इन सभी इन्फॉर्मेशन और जानकारी आप लोगों को दी है। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो ज़रूर से लाइक और शेयर करना। चैनल पर नए हो तो Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि इसी तरह के वीडियोस के अपडेट आपको हमेशा मिलते रहें। और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। और आप अभी हमारे Telegram और फेसबुक पेज पे भी हमें फॉलो कर सकते हो। So thank you for watching, thank you.